हालो बच्चों हमारे यूट्यूब चेनल आर्वी प्रसाद में आपका स्वागत है बचों जैसा कि जानते हैं कि अपने यूट्यूब चेनल के मादवियं से हम फिजिक्स मैं और साइंस सिस्वागत को देते रहते हैं यदि आप मारे यूट्यूब चेनल पर पहली बार तर फ्लीज चेनल को सब्सक्राइब कर लें इन देनों हम ट्वेल्थ फिजिक्स में यूपी बोर्ड में पुछे गए कुछ नमेरिकल को लेकर आते रहे हैं 500 जीड़ी बीदु में यहां से का मांष सब्सक्राइब मेन मीतरपति ब्ति सेकेंड़ कीरहें तो यह आपका पहला question रहा इसका आंसर होगा meter पती second दूसरा question है कि एक photon का तरंगदाद एक angstrom है उसका संब्रेख क्या होगा photon का तरंगदाद lambda is equal to दिया हुआ है एक angstrom इसको आप meter में अगर बदलेंगे तो 1 into 10 power minus 10 meter हो जाएगा जैसे lambda is equal to होता है h upon 3 तो यहाँ से 3 equal to हो जाएगा h upon lambda h playing constant है जिसका मान होता है 6.6 into 10 power minus 34 और lambda का मान है 1 into 10 power minus 10 यह हो जाएगा हमारा 6.6 into 10 power minus 24 संब्रेख का मात्रा का आप जानते हैं kg meter प्रतिसेगेंड होता है यह हमारा आंसर हो गया 6.6 into 10 power minus 24 आईए तीसरा सवाल देखते हैं तीसरा सवाल है कि एक लंबे तार में 5 एंपियर की बिद्धु धारा प्रवाइद होती है एक इलेक्टरान तार से 10 cm की दूर पर हवा में 10 power 6 meter per second के चाल से धारा की दिसा के समान अंतर चलता है इलेक्टरान पर बल की गणना कीजिए तो ये तार है इसमें 5 एंपियर की धारा चल लएए ये तार इस तरह से अगर हम देखें तो इसमें 5 एंपियर की धारा चल लएए इस तार से 10 cm की दूरी पर 10 cm की दूरी पर एक इलेक्टरान तार के समान अंतर 1 इंट्टेंज पर 6 meter per second के बेग से चल लाए है तो इस इलेक्ट्रान पर लगने वाले बल F की गढ़ना करनी है आपको एक तरह सी यह लारंज बाला है जिसको आप लिखते है F is equal to Q into V into B into sin theta Q क्या है आवेस है भी बेग है और B चुम्बकिय छेतर किति बरता है sin theta भी और B के बीच का कूण है तो यहाँ पर भी का मान दिया हुआ है 1 into 10 power 6 Q के लिए आप लिखेंगे इलेक्ट्रान तो 1.6 into 10 power minus 19 लिखेंगे और इस बिंदू पर अगर B को देखना चाहें तो B के लिए एक खमला होता है mu 0 upon 2 pi into I upon R B is equal to तो यहाँ से B is equal to mu 0 upon 2 pi को लिखेंगे 2 into 10 power minus 7 I को लिखेंगे 5 ampere और बटा R को लिखेंगे यहाँ से यहाँ तक की दोरी 10 centimeter है इसको मीटर बन लेगे तो 10 to power minus 2 से गुड़ा कर लेगे यह B हो गया और थीटा को अगर देखें तो थीटा B और B के बीच का कोण है इस बिंदू पर B की दिशा को देखना चाहें तो इस तरह से धारा की दिशा में उठा करेंगे और चारों उंगलियों को इस point की तरफ करेंगे तो हथेली से बल अंदर की तरफ लग रहा है तो B की दिशा तल के लंग बहुत अंदर की ओर हो गया और B उपर की ओर है तो दोनों के बीच का कोण है 90 डिग्री हो जाएगा तो अब यहां से आप एप इस कार्टर लिखेंगे 1.6 इंटू 10 पावर माइनस 19 क्यों की जगा बी की जगा लिखेंगे 1 इंटू 10 पावर 6 और B की जगा लिखेंगे 2 गुडे 10 बेगाते माइनस 7 गुडे 5 बटा 10 गुडे 10 पावर माइनस 2 और इसको अपहाल करेंगे तो आएगा F is equal to 1.6 इंटू 2 1.6 इंटू 2 इंटू 5 इंटू 10 पावर माइनस 19 ये होगया और प्लस 6 ये होगया माइनस 7 होगया और उपर जा करके प्लस 2 होगया और ये 10 है तो 10 जा करके माइनस 1 हो गया यह क्या हो गया, f is equal to 1.6 into 10 into, यह 20 to power minus 7 minus में होगा, और plus हो जाए रहेगा 8, यह हो गया हमारे पास, f is equal to 1.6 into 10 into 10 to power minus 19, और इसी को लिखेंगे, 1.6 into 10 to power minus 18 newton, यह ही आपका answer बन क्या हो गया, 1.6 into 10 to power minus 19 newton, यह हमारा तीसरा सवाल था, आईए चौथा सवाल देखते हैं, एक उत्तलेंज की फोकवदूरी 5 cm है, उसकी छंता क्या होगी, फोकवदूरी f is equal to 5 cm, और इसको आप लिख सकते हैं, 5 into 10 to power minus 2 meter, क्योंकि छंता के लिए फोकवदूरी को meter में लेते हैं, तो छंता यह हो जाएगा 1 upon 5 into 10 to power minus 2, अगर फोकवदूरी को meter में लिखते हैं, तो छंता डायोकवदूर में आता है, तो यह 10 to power minus 2, उपर जाकरके 100 हो गया, और यह 5 हो गया, आंसर जाएगा 20 डायोकवदूर, यह आंसर हो गया, आईए अगला question देखते हैं, अगला question है कि end gate के दिए के logic प्रतीक, बुलियन बेंजक के साथ, सत्यता साड़ी प्रदसित कीजी, end gate है, उसका logic प्रतीक, बुलियन बेंजक और सत्यता साड़ी दिखानी है, तो logic प्रतीक इस तरह से बनता है, दो input, A और B लेते हैं, और एक output Y निकालते हैं, यह एक तरह से D की तरह होता है, तियो ह समारा हो गया लाजीख प्रतीक और बॉलियन बैंजक को लिखते हैं अब इनपूट एबी और यत तरह लिखते हैं एगर वन करते हैं तो वन इंटु वन करेंगे तो क्या हो जाएगा वाई वन हो जाएगा एको लेते हैं और बी को लेते हैं जीरो तो रहलते हैं जीरो जीड़ाइगा ज़ीड जेड़ सीडकी जेड़ channel जड़ी को लेटे हैं टो जी MG Ό एंब पर और शिचन था आई आगला वैंसमि देखते हैं अग। दो मीमी के अंतराल पर इस्तित दो जिर्वियों पर 5800 एंग स्ट्राउं तरंगदयत का प्रकास लंबवत आप्तित होता है जिर्वी से एक मीटर दूरी पर पर फ्रिंज बनती है फ्रिंज की चौड़ाई ग्याद करनी है और केंद्री फ्रिंज से पाचवें दिप्त फ्रिं लिखते हैं तियों जाता है दो मिमी या और इसको आप मीटर बदलेंगे तो दो गुड़े 10 पाउर माइनस 3 मीटर लिखते हैं और पर्दे की जिर्वियों से दूरी को कैपिटल D से लिखते हैं और इसका मान है एक मीटर और व्यवलेंथ प्रकास का जो इस पर पढ़ रहा है वो है 58100 एंगेस्ट्राम या इसी को लिखते हैं 58100 इंटू 10 पाउर माइनस 10 मीटर और आप से पूछा गया है फ्रिंज की चोड़ाई तो फ्रिंज की चोड़ाई डवलेंच को लिखते हैं दी लेंड़ा अपान 2D कमान आपके सामने एक मीटर है लेंड़ा है 58100 इंटू 10 पाउर माइनस 10 और 2D कमान है 2 इंटू 10 पाउर माइनस 3 यह आपका आ जायेगा 2900 तू से कटके और इंटू 10 पाउर माइनस 10 और प्लस 3 यह जायेगा त्या जायेगा 2.9 into 10 power minus 10 plus 3 plus 3 यह decimal इधर कर देंगे तो plus 3 हो जाएगा यह आगए आपका 2.9 into 10 power minus 4 meter यह इसी को लिखेंगे आप 0.29 mm यह आपका W हो गया अब आपसे पुछा गया कि 5 में दिफ्त फ्रिंज की केंद्री फ्रिंज से दूरी तो इसको आप X is equal to लिखते हैं N into W तो X कमान आजाएगा N कमान 5 है और W कमान 0.29 है तो यह हमारा आंसर हो गया आईए अगला क्वेश्चन देखते हैं अगला क्वेश्चन है कि चित्र में प्रदर्सित परिपत में धारा I1 और I2 कमान ग्यान कीजिए तो यहां पर एक चित्र है तो यह परिपत आपका दिया गया है इसमें तीन बोल्ट का XL लगा हुआ एक प्रत्रोद 10 ओम है और ये दोनों प्रत्रोद 20 ओम और 50 ओम है और 15 ये दोनों प्रत्रोद स्टाडि क्रम में जुड़े हुए ते इन दोनों का समलित मान कितना हो जाएगा डारेक्ट जोड़ जाएगा 20 प्लस 50 इस उकल टू 70 तो यहाँ पर इसको हटा करके एक साथ क्या लिग देते हैं 70 लिग देते हैं ये 70 हो और इस i2 का मान देखना है और ये 70 और 15 समांतर क्रम है तो इन दोनों का समलित प्रत्रोध क्या हो जाएगा r is equal to लिखते हैं r1 into r2 बटा r1 प्लस r2 ये हो जाएगा 70 गुड़े 15 बटा 70 प्लस 15 इसको हल करेंगे आजएगा 10 पचास बटे पचासी आजएगा 12 दसनों 3 पांच 3 तो ये दोनों मिल करके हो गए 12 दसनों 3 पांच 3 और ये 10 ओम जो होगा है इन सब के साथ स्रणी करम में जुड़ा है तो परिपत का संपुड प्रत्रोध क्या हो जाएगा बराबर 10 ओम प्लस 12 दसनों 3 पांच 3 ओम क्या हो जाएगा 22 दसनों 3 पांच 3 ओम अब अगर ये धारा आईवन पुछी गई है तो इस तीन वोल्ट में इस पूरे प्रत्रोध से डिवाइड करेंगे तो ये धारा आईवन निकल जाएगी तो आईवन इसकल्ट हो जाएगा 3 अपां 22.353 और ये हो जाएगा अपना 0.134 ये 0.134 अब यहां से इसमें धारा आईटू पूछी रहे है तो इसमें धारा आईटू अगर देखें तो इस बिंदू और इस बिंदू के बीच विवाणतर निकलना पड़ेगा तो विवाणतर निकलने के लिए इस रिजिस्टेंस के तुरू जितना विवाणतर उसको तीन बोड़ से घठा देगे क्या लिखेंगे 10 ओम में विवाणतर क्या हो जाएगा 10 गुड़े 0.134 क्या जाएगा 1.34 बोल्ट बचा कितना 6 विवाव क्या हो जाएगा 3-1.34 और यह क्या बच गया 1.66 बोल्ट अब यह 1.66 बोल्ट इस रिजिस्टेंस के सीरो के बीच भी होगा और इस पूरे रिजिस्टेंस के सीरो के बीच भी होगा तो इन दोनों रिजिस्टेंस को माने तो 70 होगा यहां यहां बीच था यहां पचास था तो पचास बीच सतर था तो अगर आई इस उकल टू निकालना है आपको तो भी बटा आर करेंगे तो आई की जगा आई टू लिखेंगे के जगए uno भी प्वाइच एड़ बव्यागे जगए जिंडा पॉइंट गया जिंडा पॉइंट फॉर यांपीया तो निक्रोफ़ टीया आपको अगला क्वेश्चन देखते हैं अगला क्वेश्चन आई कि एक hydrogen परमाणू में electron 0.53 angstrom त्रिज्या की एक कक्षा में 2.3 into 10th power 6 meter per second के बेग से घूम रहा है। परिक्मन करने वाले electron के चुम्बकी आगोण की गणना कीजिए। तो यहाँ पर r is equal to है 0.53 angstrom और इसको आपलिख सकते हैं 0.53 into 10th power minus 10 meter और velocity b is equal to 2.3 into 10th power 6 meter per second है। तो यहाँ पर चुम्बकी आगोण m is equal to निकालना है तो इसका फ्रमला होता है e b r upon 2 e क्या है 1.6 into 10th power minus 19 और b है 2.3 into 10th power 6 और r है 0.53 into 10th power minus 10 और अपान हो गया 2 तो यहाँ से हो जाएगा 0.8 इसको आप हल करेंगे आएगा 9.75 into 10th power minus 24 ampere meter square यह चुम्बकी आगोण होगा 9.75 into 10th power minus 24 ampere meter square तो इस तरह से इसको करेंगे। अगला question है कि एक खिलाड़े जिसकी उचाई 12 meter है 18 किमी प्रदिघंटा की चाल से पूर्व की ओर दोड़ता है उसके सीरो तथा तलवों के बीज कितना बेववांतर होगा दिया है H is equal to 4 into 10th power minus 5 बेवरपती meter square यदि वह उत्तर की ओर दोड़ रहा है तो उत्तर की ओर दोड़ रहा है इसकी लंबाई L is equal to 12 meter 12 meter लंबाई है और इसका बेग 18 किमी प्रदिघंटा यह बेग है तो इसको मीटर पर सिक्रम बन लेगे तो भीज कल्ट हो जाएगा 18 गुड़े 1000 बटा 3600 यह हो जाएगा पांच मीटर प्रती सेकेंट बेग हो गया और H का मान है 4 into 10 पाउर माइनस 5 बेवर प्रती मीटर स्क्वाइर तो यहां से बिद्युद चुम्बकी प्रण के सिद्धांद के अनुसार बिद्युद बाग बल भीज कल्ट हो जाता है बी इंटू बी इंटू यल इंटू साइन थीट और यह हो जाएगा अगर वह पूरब की और चल रहा है तो चुम्बकी बल लेखाओं को काटते वे चलेगा तो वहां पर बी की जगए एच लिख देंगे क्योंकि जो चुम्बकी छेत्रा है बी उसका हरिजंटल कंपोनेंट है एच लिखेंगे एच हो जाएगा फोर इंटू 10 पावर माइनस फाइप इंटू भी का मान हो गया फाइप इंटू यल का मान हो गया बार तो यह जाएगा बारपचे साड़ चक का दो सो चालीस गुड़े 10 पावर माइनस फाइप और यह हो गया 2.4 इंटू 10 पावर माइनस थ्री बोल्ट तो एक आंसर तो यह हो गया जब वो पूरप की उर चल ला है और जब उत्तर की उर चलेगा तो चुम्बकी छेत्र की दिशा भी उत्तर की और चलेगा तो यहाँ पर चुम्बकी यह बल रेखाएं उत्तर ढक्षिड दिशा में है और वो पूरप पश्चिद दिशा में चल ला है तो थीटा कमान जीरो में चल दो यहाँ पश्चिद दिशा में चल लाए तो थीटा कमान आप नाइंटी रखेंगे जो क्या हो पूरा कटकी के आ जाएगा 0 आ जाएगा तो जब वह उत्तभ दख्षिर दिसाम चल ला तो धी कमान 0 होगा और पूरा पश्चिर दिसाम चल ला है तो धी कमान 2.4 इंट्टु 10 पर मैनस 3 बोल्ट हो जाएगा तो यह हमारा क्वेश्चन है अगला क्वेश्चन है कि 5000 एंगस्ट्रांग की तरंग दैद के लिए किसी प्रकास बिद्दू सेल का निरोधी विभव 2.5 बोल्ट है तथा 6000 एंगस्ट्रांग प्रकास तरंग दैद के लिए यह 2.1 बोल्ट है प्लांग इस्थिरांग की गड़ना कीजिए तो यह फोटो इलेक्ट्रिक एफेक्ट्स से संब्दू स्क्रेश्चन है इसमें किसी वस्ट दूपर जब 5000 तरंग दैद का प्रकार डाला जाता है तो इस्टापिंग पोटेंशियल निरोधी विभव जिसको कहते है वह 2.5 बोल्ट है और 6000 एंगेश्ट्रम का प्रकार डाला है तो वह निरोधी विभव 2.1 बोल्ट है तो आपसे प्लेंग नियतांग के पूछा जा रहा है तो इसके लिए एक फ्रमला होता है वह होता है एच सी अपान लेंबडा माइनस वर्ग फंक्शन इस गोल टू स्टा प्रकार डाला जाता है तो पहले जब प्रकार डाला जाता है पांच हजार एंगेश्ट्रम का तो हो जाएगा एच सी अपान पांच हजार गुड़े 10 पावर माइनस 10 इसको मीटर बतल लेंगे माइनस डवलू इस उक्वाल टू ए भी ए और भी की जगा भीवन लिख दूसरी बार 6000 एंगेश्ट्रम का प्रकार डाला जा रहा है इसको मीटर बतल लिए माइनस डवलू इसक्वाल टू ए इंटू भी टू टू पाइंट वन हो जाएगा अब इन दोनों को माइनस कर दिजिए तो यहां माइनस हो गया यहां प्लस हो गया यहां माइनस हो गया क् XC यहां से common हो जाएगा 1 upon 5,000 into 10th power minus 10 minus 1 upon 6,000 into 10th power minus 10 www से cancel हो गया यह हो जाएगा e common लेके 2.5 minus 2.1 यहां से H into C common 3 into 10th power 8 velocity applied है अपान यह 1000 यहां से निकाल लेते हैं 10th power minus 10 यहां से निकाल लेते हो जाता है 10th power minus 7 और इधर बैसता है 1 upon 5 minus 1 upon 6 is equal to e into यह minus के रहेंगेत के हो जाएगा 0.04 यह आपका H into 3 into 10th power 8 और यह प्लस उपर जाके 7 हो जाएगा और यह हो जाएगा 36 minus 5 यह हो गया is equal to e into 0.04 इसको आप अगर हल करें तो क्या हो जाएगा H into 3 into 10th power 15 into 1 upon 30 is equal to e into 0.04 यहाँ पर 0.04 होगा और यहाँ से H कमान आ जाएगा 0.04 अपान 3 into 10th power 15 यह 30 उपर जाके गुड़ा कर लेगा और e कमान हो जाएगा 1.6 into 10th power minus 19 यह वाला e क्या हो जाएगा 1.6 into 10th power minus 19 यहां से H is equal to आ जाएगा 3 3 से कटेगा यहां 10 बज गया और यहां हो गया 4 गुड़े 1.6 गुड़े 10th power minus 19 और यह उपर जाकर के minus 15 हो जाएगा यहां से क्या बज जाएगा 6.4 into 10th power minus 34 एज कमान हो गया यह हमारा question रहा है यहीं आंतर हो जाएगा तो आज हमने कुछ है 2016 में पूछे गए numerical question को दिया उमीद करते हैं कि आपको समझ में आया होगा अगर इसमें किसी प्रकार की समस्या है तो आप मारे YouTube चैनल के comment box में comment करके अपनी समस्या के समाधन करेंगी और यदि वीडियो क्लिप पसंद आया तो प्लीज लाइक करेंग झाल